हेलो प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे जो कम क्रियाशील धातु होती हैं उनका निष्कर्षण कैसे करते हैं। तो देखो, आपको पिछले लेक्चर में समझाया गया था, थोड़ा समझ लो फिर बात करते हैं। तो बेटा जैसे कि अयस्क होता है, तो अयस्क हमें क्या प्राप्त करनी है, धातु प्राप्त करनी है, ठीक है। तो अयस्क का सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, सांद्रण करते हैं, ठीक है। सांद्रण करने के बाद हम देखते हैं सांद्रण से क्या होता है, सांद्रण से हमें धातु प्राप्त होती है। फिर हम देखते हैं कि धातु हमारी किस प्रकार की है। धातु उच्च अभिक्रियाशील भी हो सकती है, मतलब अधिक सक्रिय भी हो सकती है, अधिक सक्रिय धातु हो सकती है बेटा, अधिक सक्रिय धातु या अधिक क्रियाशील हो सकती है, और मध्य क्रियाशील भी हो सकती है, और बेटा निम्न क्रियाशील भी हो सकती है, निम्न मतलब कम क्रियाशील भी हो सकती है, ठीक है। और जो निम्न क्रियाशील होती है तो उसका मेथड अलग होता है। जो निम्न क्रियाशील धातु होती है वो प्रकृति में वैसे तो बेटा संयुक्त व मुक्त अवस्था में रहती है, लेकिन कभी-कभी ये जो है सल्फाइड के रूप में पाई जाती है। कैसे पाई जाती है बेटा? सल्फाइड के रूप में पाई जाती हैं। और फिर इन सल्फाइडों क्या करते हैं, हम भर्जन करते हैं, और भर्जन के बाद हम क्या काम करते हैं बेटा, इनको हमें इनके ऑक्साइड प्राप्त होते हैं, धातु ऑक्साइड, और फिर इनको हम गर्म करते हैं। मतलब ये प्रोसेस लगता है। मध्य क्रियाशील होती है तो अलग प्रोसेस लगता है, और ये अधिक क्रियाशील होती है तो अलग प्रोसेस लगता है। तो आज हम करने वाले हैं कि जो निम्न अभिक्रियाशील धातु होती हैं उनसे हम कैसे धातु प्राप्त करते हैं, ठीक है। जो निम्न क्रियाशील बेटा धातु ऑक्साइड, जो निम्न क्रियाशील धातु के जो अयस्क होते हैं, ठीक है, जो निम्न क्रिया, निम्न अभिक्रियाशील वाले धातु के जो अयस्क होते हैं उनसे हम धातु शुद्ध कैसे प्राप्त करते हैं उस पर हम चर्चा करने वाले हैं आज के लेक्चर में, ठीक है। तो ये वाला हम लेके चलेंगे आज का, ठीक है। तो देखो बेटा, जैसे कि निम्न क्रियाशील धातु होगी, ठीक है, ये प्रकृति में कैसे पाई जाती है, मुख्यतः सल्फाइड के रूप में, सल्फाइड अयस्क के रूप में, ठीक है। जैसे जिंक सल्फाइड है इस तरीके का, कॉपर सल्फाइड है, सी यू एस है, जैसे कि बेटा देखो सल्फाइड एस, जैसे कि सी यू एस है, एच जी एस है, ठीक है, ऐसा ऐसे पाए जाते हैं बेटा, सल्फाइड के रूप में मुख्यतः होते हैं। फिर क्या होता है, इनका हम भर्जन कराते हैं। भर्जन क्या होता है समझाएंगे अभी आपको, चिंता मत करो, ठीक है। फिर इनका हम भर्जन कराते हैं, भर्जन कराने के बाद हमें धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है, और धातु ऑक्साइड गर्म करते हैं तो हमें धातु प्राप्त होता है। ये प्रोसेस होती कैसे है सब कुछ आप समझ लो जरा। देखो बेटा, जैसे कि ध्यान समझेंगे जरा, देखो जैसे हम कुछ एग्जाम्पल लेके क्लियर करते हैं इस बात के लिए, ठीक है। जैसे कि एच जी एस है, ठीक है बेटा, जैसे एच जी एस है, एच जी एस, ठीक है, H G S, H G S, इसको हम बोलते हैं बेटा सेनो, आ, सोनाबर, क्या बोलते हैं इसको, सोनाबर, क्या बोलते हैं इसको, सोनाबर, सोनाबर, या इसको सिंदूर भी कहते हैं, सिंदूर, ठीक है, ये सिंदूर का सूत्र है एच जी एस, याद कर लो आज सिंदूर का सूत्र क्या होता है, एच जी एस। ये सोनाबर है बेटा। अब सोनाबर किसका अयस्क है? ये सोनाबर किसका अयस्क होता है? मरकरी का। सोनाबर मरकरी का अयस्क है, लेकिन ये सल्फाइड के रूप में पाया जाता है, ठीक है। अब इसका हम क्या काम कर रहे हैं बेटा, अब हमें ये है, ये क्या है, सल्फाइड अयस्क है, ये मरकरी का सल्फाइड अयस्क है, ठीक है। इसका हमें भर्जन कराना है। क्या कराना है बेटा? ये सल्फाइड, ये सल्फाइड अयस्क है किसका? मरकरी का सल्फाइड अयस्क है, एच जी एस। इसका हमें भर्जन कराना है। भर्जन होता क्या है? जब किसी अयस्क को वायु की भरपूर मात्रा में गर्म करते हैं तब इस क्रिया को भर्जन कहते हैं। ये अगले लिखवाएंगे, अगले के लेक्चर में भर्जन बताया जाएगा आपको। अभी सिर्फ आप जान लो भर्जन की क्रिया क्या है, ठीक है। भर्जन को विस्तार से अगले लेक्चर में पढ़ाएंगे, हम खाली इतना समझ लो, किसी भी अयस्क को, किसी भी अयस्क को वायु की भरपूर मात्रा में गर्म करने की क्रिया को भर्जन कहते हैं। समझ में आया? किसी भी अयस्क को, बेटा ये अयस्क है, ठीक है, ये सल्फाइड अयस्क है, किसका अयस्क है? मरकरी का। ये अयस्क है। अब हम इसको वायु की भरपूर मात्रा में हीटेड कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं, तब इस क्रिया को हम कहते हैं भर्जन। और जब भर्जन कराते हैं तब इसका धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है बेटा। क्या प्राप्त होता है? धातु ऑक्साइड। देखो धातु ये होगी H G O, H G O प्राप्त होता है धातु ऑक्साइड। बेटा देखो दो एच जी ओ हो गए और यहाँ से हमने दो ओ ले लिए, तो ये क्या हो गया? धातु ऑक्साइड प्राप्त हो गया, प्लस टू एस ओ टू, ठीक है। ये अशुद्धि के रूप में सल्फर डाइऑक्साइड गैस उड़ जाती है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? ये बेटा सॉलिड फॉर्म में होता है, ये, ये सॉलिड फॉर्म में होता है, ये गैस फॉर्म में होता है, ये सॉलिड फॉर्म में होता है और ये गैस फॉर्म में होता है, ठीक है। ये अशुद्धि होती है, उड़ जाती है। इसको बोलते हैं हम, अ, मरकरी ऑक्साइड। ये क्या है? मरकरी ऑक्साइड, मरकरी ऑक्साइड, ठीक है। अब क्या काम करते हैं बेटा, देखो सबसे पहले क्या काम किया हमने, हमारे पास ऐसा अयस्क था जो कम क्रियाशील धातु होती हैं वो सल्फाइड अयस्क के रूप में पाई जाती हैं, ठीक है। फिर इसका हमने क्या कराया, भर्जन करा दिया। देखो बेटा हमने भर्जन करा दिया, फिर हमें धातु ऑक्साइड प्राप्त हो गया जो कि ये है, ये क्या है? धातु ऑक्साइड। अब धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है। अब धातु ऑक्साइड को हम क्या काम करते हैं, गर्म करते हैं, तब हमें धातु प्राप्त होती है। तो धातु ऑक्साइड ले लो बेटा, एच जी ओ, ये क्या है? धातु ऑक्साइड है, धातु ऑक्साइड। इस धातु ऑक्साइड को क्या काम करेंगे हम, इस धातु ऑक्साइड को हम गर्म करेंगे तब हमें धातु प्राप्त होगी। हमें टू एच जी प्राप्त होता है और प्लस ओ टू जो है ये फुर्र हो जाती है, ठीक है बेटा। तो ये सॉलिड फॉर्म में होता है और ये लिक्विड फॉर्म में हमें प्राप्त होती है, जो बेटा आपको पता है जो मरकरी होती है वो लिक्विड स्टेट में ही रहती है, ठीक है, और ये बेटा गैस स्टेट में होती है, फुर हो जाती है। तो समझ में आया कि जो मरकरी का, मरकरी का अयस्क था, मरकरी का अयस्क कौन सा होता है बेटा? सोनाबर, और ये सल्फाइड के रूप में पाया जाता है। तो इसको हमें धातु प्राप्त करने के लिए हमें क्या काम करना पड़ता है, इसका भर्जन कराना पड़ता है, ठीक है। भर्जन का मतलब वायु के साथ गर्म करना, भर्जन कराना पड़ता है। फिर हमें धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है और इस धातु ऑक्साइड का हम क्या काम कराते हैं बेटा, फिर से इसको हम गर्म करते हैं तो हमें धातु प्राप्त होती है। समझ में आया? कम क्रियाशील धातुओं से, कम क्रियाशील धातुओं के ऑक्साइड से, कम क्रियाशील धातुओं के अयस्कों से हम कैसे धातु प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो हम जानते हैं बेटा विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो नीचे की धातुएं होती हैं, विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो नीचे की धातु होती हैं वो कम क्रियाशील होती हैं या ना के बराबर क्रियाशील धातुएं होती हैं, और ऐसी धातुएं अधिकांशतः मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं, लेकिन कभी-कभी सल्फाइड अयस्कों के रूप में भी होती हैं। और लेकिन जब ये सल्फाइड अयस्कों के रूप में होती हैं तब इसका हम क्या काम करते हैं बेटा, भर्जन कराते हैं और हमारे लिए फिर धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है, फिर इसको हम गर्म करते हैं, धातु प्राप्त हो जाती है। समझ में आया बात? तो ये बात लिख लेंगे अब, ठीक है। हेडिंग डाल दीजिए बेटा, कम क्रियाशील धातुओं का निष्कर्षण। हेडिंग डाल बेटा, कम क्रियाशील धातुओं का निष्कर्षण, ठीक है। हेडिंग डाल लिया। हेडिंग डालने के बाद, हेडिंग डालने के बाद बेटा क्या है, ये टर्म आप लिख लीजिए, ये टर्म पूरा ये लिख लीजिए बेटा, ये ब्रैकेट में ऐसे लिख लो, तो इससे क्या है, ये पता लग जाएगा कि हमें क्या क्या करना है, ठीक है। ये ट्रिक्स है मेरी बनाई हुई, किताबों में ऐसे लिखा हुआ नहीं होता। ये चीज़ लिख लिया आपने, ये चीज़ लिख लो बेटा, फिर मैं इसको मिटाता हूँ, फिर समझाता हूँ। लिख लिया इतना, ठीक है बेटा, लिख लो। अब मैं इसको मिटा देता हूँ। अभी ये नोट नहीं करना जो नीचे लिखा है मैंने, जो बता रहा हूँ उतना ही नोट करो, ठीक है। अब जो मैंने समझाया है उसको लिखवाऊंगा बेटा, है ना। क्या लिखवाऊंगा सुनो बेटा, लिखो बेटा, लिखो बेटा। हम जानते हैं कि, लिखो, हम, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि सक्रियता, हम जानते हैं कि सक्रियता श्रेणी, सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली धातुएं, सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली, नीचे आने वाली धातुएं, हम जानते हैं कि सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली धातुएं कौन कौन सी हो सकती हैं बेटा? नीचे आने वाली धातुएं सक्रियता श्रेणी की ये कॉपर, जैसे कि नीचे आने वाली धातुएं कौन कौन सी बेटा? कॉपर, ठीक है, C U copper, H G, A G, A U, ठीक है। हम जानते हैं कि सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली धातुएं जैसे कॉपर, मरकरी, सिल्वर, गोल्ड आदि, कम क्रियाशील होती हैं, कम क्रियाशील होती हैं, अर्थात, अर्थात ये अपने, अर्थात ये, अर्थात अपने मतलब बेटा देखो, अर्थात चलो लिख लो अच्छा, अर्थात ये अपने सल्फाइड अयस्क के रूप में पाई जा सकती हैं, पाई जा सकती हैं। ठीक है, बात समझ में आई बेटा। ये सल्फाइड अयस्क के रूप में पाई जा सकती है, वैसे तो होती मुक्त अवस्था में, लेकिन कभी-कभी ये सल्फाइड अयस्क के रूप में भी पाई जा सकती है। ठीक है, फिर नई लाइन से देखेंगे बेटा, देखेंगे, लिखेंगे बेटा सल्फाइड अयस्क, या इनके लिख लो, इनके सल्फाइड अयस्क। ठीक है, कम क्रियाशील, कम क्रियाशील, कम क्रियाशील धातुओं के सल्फाइड अयस्कों, सल्फाइड अयस्कों का भर्जन करने के बाद, भर्जन करने के बाद धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है, धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। ठीक है, धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है। फिर, फिर, फिर धातु ऑक्साइड, फिर इस धातु ऑक्साइड को गर्म करके, फिर इस धातु ऑक्साइड को गर्म करके, गर्म करके धातु प्राप्त कर लेते हैं। ठीक है बेटा, राइटिंग वाइटिंग गंदी है, हो सकता है मिस्टेक हो लिखने में, तो इसको इग्नोर करेंगे, आप ढंग से लिख लेना, लेकिन पढ़ाया हुआ सही है, इसकी चिंता मत करना। ठीक है बेटा, क्या काम करते हैं हमें पता है, जो सक्रियता श्रेणी में जो नीचे की धातु होती है वो कम क्रियाशील होती हैं। ठीक है, और कम क्रियाशील होने के कारण ये कभी-कभी, अ, सल्फाइड के रूप में पाई जाती हैं, और सल्फाइड के रूप में पाई जाती हैं। फिर इनका क्या काम करते हैं हम लोग, इनका बेटा भर्जन कराते हैं। ठीक है, और भर्जन कराने के बाद धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है, और धातु ऑक्साइड को हम गर्म करते हैं, जिससे हमें धातुएं प्राप्त हो जाती हैं, जिससे हमें जो कम क्रियाशील धातु हमारी जो होती है बेटा वो प्राप्त हो जाती है। इस बात का एग्जाम्पल लिखो बेटा, देखो इससे हम निम्न, नई लाइन देखो बेटा, इसे हम निम्न उदाहरण से समझ सकते हैं, निम्न एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, इसे हम निम्न एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, ठीक है। देखो जो भी एग्जाम्पल दे रहा हूँ अपने घर से नहीं दे रहा हूँ, ध्यान रखना, ये सब एनसीईआरटी का ही दे रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूँ आपका, बिल्कुल ठीक है बेटा। निम्न उदाहरण से समझ सकते हैं। तो बेटा एग्जाम्पल नंबर आपका वन है, ठीक है, एग्जाम्पल नंबर वन है जो मैंने आपको ये समझाया है, ठीक है। तो एग्जाम्पल नंबर वन डालेंगे और इसमें बेटा लिखेंगे, लिखेंगे लिखेंगे बेटा सेनाबर, ठीक है, सोनाबर नहीं होता, सेनाबर होता है, ठीक है। लेकिन बेटा सेनाबर, सेनाबर, सेनाबर का मतलब H G S, H G S, H G S, इसका मतलब क्या है? सिंदूर, इसका मतलब क्या है बेटा? सिंदूर, ठीक है। सोनावर एच जी एस या सिंदूर, मरकरी, मरकरी मतलब कि मतलब एच जी का एक अयस्क है, पहली लाइन समझ आई बात, ठीक है। अब लिखेंगे नई लाइन से बेटा, लिखेंगे बेटा जब एच जी एस का सांद्रण करके भर्जन कराते हैं, सर एच जी एस का पहले क्या करते हैं? सांद्रण, ठीक है। जब एच जी एस का सांद्रण करके, सांद्रण करके भर्जन कराते हैं, भर्जन कराते हैं, तब बेटा एच जी एस का सांद्रण करेंगे तब इसका क्या काम कराते हैं? भर्जन कराते हैं, तब हमें, तब हमें धातु ऑक्साइड एच जी ओ प्राप्त होता है, तब हमें धातु ऑक्साइड एच जी ओ प्राप्त होता है, तब हमें धातु ऑक्साइड एच जी ओ प्राप्त होता है। और इसे गर्म करने पर एच जी प्राप्त होती है। बात समझ में आई? ये हिंदी लिखने के बाद ये रिएक्शन नोट कर लेना एकदम क्लियर है बेटा, समझ में आ गया, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल और देख लो इस चीज़ का। बेटा जितना आपका बुक में हंड्रेड परसेंट करा रहा, छुड़वा कुछ भी नहीं रहा हूँ, ठीक है। चाहता मैं शॉर्टकट भी करा दूँ, एक एग्जाम्पल करा दूँ, लेकिन बेटा जितना बुक में है मैं सोचता हूँ आपके लिए सभी करा दूँ, छुड़वाऊँ कुछ भी नहीं। बेटा सौ में सौ नंबर आने हैं ना, सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, ये बात ध्यान रखो। बात समझ में आ रही है तो लिखने में कहा जा रही है, हाँ बहुत देर समझाई जा रही है। देखो बेटा एग्जाम्पल नंबर दूसरा देखो, दूसरे एग्जाम्पल में क्या बात है बेटा। देखो जो सल्फर है, सल्फर का जो अयस्क होता है एक सी you to S, ठीक है, देखो बेटा जैसे सी टी, जैसे बेटा देखो सी you to S, ठीक है, सल्फर का एक अयस्क है। बात समझ में आई? अब हमें क्या काम करना है, एक प्रमुख अयस्क है, ठीक है, इसका नाम क्या होता है बेटा? इसका नाम होता है कॉपर सल्फेट। इसका नाम क्या होता है? Copper sulphate. आपके मन में ये प्रश्न आता होगा, इसमें लिख दिया कॉपर सल्फेट सल्फेट का एक प्रमुख अयस्क है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, देखो बेटा, बेटा देखो कॉपर सल्फेट लेते हैं, ये कॉपर सल्फ, कॉपर सल्फेट नहीं बेटा, आ, कॉपर फर्स्ट सल्फेट, इसको बोलते हैं कॉपर फर्स्ट सल्फेट, ठीक है, कॉपर फर्स्ट सल्फेट। तो बेटा कॉपर फर्स्ट सल्फेट है बेटा, ये क्या है? Copper first sulphate, copper first sulphate, copper sul first sulphate है। इसका हमें क्या काम कराना है बेटा? ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करानी है, अर्थात इसका भर्जन कराना है। तो ये सॉलिड फॉर्म में होता है, ये गैस फॉर्म में होती है, ठीक है। तो हमें प्राप्त होता है टू सी you two O, ठीक है, सॉलिड फॉर्म में होता है, और हमें two S O two gas प्राप्त होती है, ये जो कि फुर्र हो जाती है, ठीक है, और ये हमें बहुत कम मात्रा में आंशिक रूप से प्राप्त होता है। फिर हम क्या काम करते हैं, two C U two, two C U two जो है ओ है, ये कॉपर जो ऑक्साइड हमें प्राप्त हुआ है, इसका हम क्या काम कराते हैं बेटा, इसको हम फिर से इसके साथ गर्म करते हैं, ठीक है। इसमें हम फिर से ये चीज़ मिलाते हैं सी you to S, ठीक है, और इसको हम हीटेड कर देते हैं। बेटा ये भी सॉलिड फॉर्म में है और ये भी सॉलिड फॉर्म में है, और जब हीटेड करते हैं तब हमारे लिए बेटा देखो चार और चार, चार और चार कितने होते हैं, आठ सी यू होते हैं यहाँ पर, ठीक है ना बेटा। तो आठ सी यू हो जाते हैं, तो यहाँ पर दो दो चार, दो दो चार, ठीक है, और यहाँ पे हमें एस ओ टू प्राप्त होता है बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें आठ सी यू प्राप्त होते हैं। देखो बेटा आठ सी यू प्राप्त होंगे यहाँ पर, देखो आठ सी यू बेटा, देखो दो, दो तीन चार और चार, आठ C U plus S O two, plus S O two प्राप्त होता है, ठीक है बेटा। समझ में आ गई बात, क्लियर? देखो बेटा इसमें एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है। मिस्टेक क्या है ये देखो बेटा, यहाँ पे क्या है, हम यहाँ पे ये लेते हैं और इस प्रकार से यहाँ ये कर देते हैं, छः हो जाएगा यहाँ, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। तो बेटा यहाँ पे हो गए दो सी यू हो गए, ठीक है, और चार ये हो गए, तो छः सी यू हो जाएंगे, और एक सल्फर हो गया तो एक सल्फर हो गया, और ऑक्सीजन दो हो गए यहाँ से, दो ऑक्सीजन हो गए, ठीक है। तो इस प्रकार से बेटा हमारे लिए ये सॉलिड स्टेट में कॉपर प्राप्त हो जाता है, और ये धातु ऑक्साइड, यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड होती है शुद्धि, ये उड़ जाती है, ठीक है। समझ में आया कि हम निम्न अभिक्रियाशील धातुओं से कैसे प्राप्त करते हैं। ध्यान रखें जो निम्न अभिक्रियाशील धातु होती हैं वो सल्फाइड के रूप में पाई जाती हैं।
सल्फाइड अयस्कों के रूप में, ठीक है। और सल्फाइड अयस्कों का हम भर्जन कराते हैं, भर्जन करा के हम धातु ऑक्साइड प्राप्त होता है और धातु ऑक्साइड को हम क्या करते हैं, गर्म करते हैं, जिससे हमें धातु प्राप्त हो जाती है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा अच्छा लगा हो तो बेटा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, ठीक है। अच्छा लगा हो तो कर दीजिए लाइक, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय बेटा।